नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWSBHARAT में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। युग बदल चुका है, अब तबाही का दौर आ रहा है। आप कहीं भी हो, आपको अंदाजा भी नहीं होगा कि आपके साथ क्या होने वाला है। क्या पता आपके पास जो बैग हो वो ब्लास्ट हो जाए। जी हां, ये बातें हवा हवाई नहीं, सच है। लेबनान में देश भर में बड़ी तादाद में पेजर ब्लास्ट हुए हैं। धमाकों में 2800 से ज्यादा लोग घायल हैं और 9 की जान चली गई है। धमाके के बाद देश भर के अस्पताल हाई अलर्ट पर हैं और लोगों से रक्तदान के लिए आगे आने की अपील की जा रही है। लेबनान में धमाकों के बाद बर्बादी और तबाही का मंजर है। लेबनान और सीमावर्ती सीरिया के कुछ इलाकों में पेजर में सिलसिलेवार ब्लास्ट होने से अफरा तफरी का माहौल है। इस ब्लास्ट में अब तक 11 लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि 4000 से ज्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं। घायलों में लेबनान में ईरान के राजदूत भी शामिल हैं। हैरानी की बात यह है कि कहा जा रहा है कि पेजर्स को हैक कर ब्लास्ट किया गया था। इन पेजर्स का इस्तेमाल हिजबुल्लाह के लड़ाके करते हैं। इस हैकिंग के पीछे इजराइल का हाथ होने का दावा किया जा रहा है। हिजबुल्लाह का कहना है कि वो इस हमले के लिए इजराइल को जिम्मेदार मानता है। हालांकि इजराइल ने इस पर अब तक कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है। वहीं लेबनान में हुए पेजर धमाकों के बारे में बड़ा खुलासा सामने आया है। लेबनान के एक वरिष्ठ सुरक्षा सूत्र के हवाले से रॉयटर्स ने दावा किया है कि इजरायली एजेंसी मोसाद ने इन पेजर्स में विस्फोटक लगाया था, लेकिन रिपोर्ट कहती है कि मंगलवार को जिन पेजर में विस्फोट हुए उनको महीनों पहले हिजबुल्लाह ने ही ऑर्डर किया। ये 5000 पेजर ताइवान में बने थे और सभी पेजर के अंदर थोड़ा थोड़ा विस्फोटक था। एक पेजर में करीब 3 ग्राम विस्फोटक रखा गया था। अगर आप पेजर के बारे में नहीं जानते तो वो भी बता देते हैं। पेजर को बीपर के नाम से भी जाना जाता है। ये एक छोटा पोर्टेबल इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता है जिसे छोटे मैसेज या अलर्ट प्राप्त करने और कुछ मामलों में मैसेज भेजने के लिए डिजाइन किया गया है। डिवाइस के मूल का काम मैसेज प्राप्त करना और भेजना है। कई सूत्रों ने रॉयटर्स को बताया कि पेजर में ब्लास्ट की साजिश कई महीनों से चल रही थी। लेबनान के वरिष्ठ सुरक्षा सूत्र ने कहा कि हिजबुल्लाह ने ताइवान स्थित गोल्ड अपोलो को 5000 बीपर का ऑर्डर दिया था। कुछ महीने पहले उनको ये ऑर्डर मिल गया था। अब जबकि देश भर में ये पेजर पहुंचे तो इनमें विस्फोट किया गया। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या वाकई पेजर में की गई थी छेड़छाड़, और अगर हाँ तो आखिर किसने, ये भी बड़ा सवाल है। लेकिन हम बताते हैं कि आखिर रिपोर्ट्स के मुताबिक हुआ क्या। हिजबुल्लाह पेजर को संचार के हथियार के रूप में इस्तेमाल कर रहा था, लेकिन इजराइल ने उसका तोड़ निकाला। लेबनान के एक एक्सपर्ट के मुताबिक कम तकनीक वाले पेजर में खामियों का फायदा इजराइल ने उठाया। कहा ऐसा भी जा रहा है कि पेजर्स को हिजबुल्लाह तक पहुंचाने से पहले ही उसमें इलेक्ट्रॉनिक रूप से छेड़छाड़ की गई थी या विस्फोटक उपकरण के साथ उसे सौंपा गया था।
Rise and kill first book के अनुसार इजराइल पहले भी दुश्मनों को निशाना बनाने के लिए पर्सनल फोन में विस्फोटक रख चुका है। हैकर फोन में कोड डालते हैं जिससे उसकी बैटरी ओवरहीट होती है और विस्फोट की वजह बनती है। बता दें कि यह घटना लेबनान और इजराइल के बीच बढ़ते तनाव के बीच हुई है। इजराइल और गाजा में हिजबुल्लाह के सहयोगी हमास के बीच युद्ध जारी है। इस पृष्ठभूमि में लेबनान के समूह हिजबुल्लाह और इजरायली सेना के बीच 11 महीने से ज्यादा समय से लगभग रोजाना झड़पें हो रही हैं। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWSBHARAT.